Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? देखो हम कंटिन्यूअस मेहनत कर रहे हैं तो यार आपको भी अपनी तरफ से मेहनत कर रहा है, नहीं तो वहां पे वर्चुअल तरीके से घुस के मारूंगा, ठीक है? ठीक है, चलो अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहना, मार नहीं खाना है ना मुझसे, नहीं तो कैमरे में आ जाऊंगा <laughs> ठीक है, पनिशमेंट देने के लिए। तो चलो मजाक की बात हो गई, अब सीरियस हो जाओ। देखो दोस्तों, आप लोग के लिए कंटिन्यूअस पढ़ाया जा रहा है, कंटिन्यूअस जैसे कि आप देख सकते हो साइंस का हम रेगुलर लेक्चर्स पढ़ा रहे हैं, मैथ्स का पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे चैप्टर्स हमने पहले भी कंप्लीट किए और न्यू न्यू चैप्टर्स भी हम सिखा रहे हैं आप लोग को। तो आज एक और न्यू चैप्टर सिक्स स्टैंडर्ड के लिए लेकर आया हूं, जो कि है सिक्स स्टैंडर्ड का साइंस सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर टेन, जिसका नाम है force and types of force. इस चैप्टर में हम लोग फोर्स क्या होता है समझेंगे और फोर्स के कौन कौन से टाइप्स होते हैं, कौन कौन से प्रकार होते हैं, ये सभी चीज आज हम लोग इस वीडियो के अंदर सीखेंगे। वैसे तो आज हमारा पहला लेक्चर है, लेक्चर नंबर वन, तो ये जो चैप्टर है आपका दो लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगा। आज पहला लेक्चर में हम लोग फोर्स क्या होता है समझेंगे और कौन कौन से टाइप के फोर्स होते हैं वो समझेंगे और उसमें से दो तीन हम लोग आज पढ़ लेंगे और उसके बाद अगले लेक्चर में हम बाकी बचे हुए फोर्स को कंप्लीट करेंगे और ये चैप्टर दो लेक्चर में आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे साथ बने रहना। एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि आप प्लीज प्ले स्टोर में जाके, आपको पता है प्ले स्टोर होता है फोन में, मोबाइल फोन में प्ले स्टोर होता है एंड्रॉइड में, तो वहां पे जाके JR Tutorials का एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। ठीक है, तो जरूर से डाउनलोड कर लेना, उसको रजिस्टर कर लेना, उसमें आपका नाम, मोबाइल नंबर वगैरह सब डाल के रजिस्टर कर लेना। फिर आपको एक आईडी और एक पासवर्ड मिल जाएगा, वो आपने जो क्रिएट किया रहेगा उससे लॉगिन करके आप जितने भी चीजें अंदर है एप्लीकेशन को उसको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो। तो जरूर से कर लेना और साथ ही में मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना, ये सबके लिंक DESCRIPTION में है। ठीक है, चलो आ जाते हैं टॉपिक पे। तो सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि क्या पढ़ना है हम लोग को, फोर्स पढ़ना है। देखो फोर्स का मतलब क्या होता है, जैसे कि फोर्स का एक बेसिक डेफिनेशन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ताकत। अब आप बोलोगे कि सर पावर को भी हम लोग ताकत बोलते हैं, करेक्ट है, सही बात है, पावर को हम लोग ताकत बोलते हैं, लेकिन पावर जो होता है ना उसको बनाया जाता है, पावर को बनाया जाता है। जैसे कि हमारे शरीर में अगर आप देखोगे तो पावर है, मैं कुछ बोल रहा हूं तो मुझे पावर लग रहा है, तो वो पावर कैसे बन रहा है? एनर्जी से बन रहा है। एनर्जी कहां से आ रहा है? हम जो खा रहे हैं उससे ऑब्वियसली हमको शक्ति मिलती है, एनर्जी मिलती है। लेकिन जो फोर्स है, फोर्स की अगर मैं बात करूं, ये एक ऐसा चीज है कि जिसके बिना दुनिया में कोई भी चीज हिल नहीं सकता, एक जगह से दूसरी जगह जा नहीं सकता। एग्जाम्पल के तौर पे ये मेरा हाथ है, यहां पे मैंने ये मार्कर को ऐसा रखा हुआ है, देख पा रहे हो आप लोग सभी लोग कि ये हाथ के ऊपर ऐसे मैंने मार्कर रखा हुआ है। अब ये मार्कर जो है अपनी जगह से कभी जिंदगी में नहीं हिलेगा। अगर मैंने हाथ ऐसे का ऐसे जिंदगी भर रख दिया, वैसे इंपॉसिबल है मेरे लिए, लेकिन समझ लो कोई ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर मैंने यहां पे क्या रख दिया है मार्कर, तो ये जिंदगी भर हिलेगा क्या? नहीं, अपनी जगह पे आप दस साल पचास साल के बाद भी आओगे तो ये मार्कर अपनी जगह पे ऐसे ही पड़ा रहेगा। लेकिन अगर मैं इस मार्कर के ऊपर कोई ताकत लगा दूं, कोई फोर्स लगा दूं, तो क्या हो जाएगा, ये अपना पोजीशन को चेंज कर लेगा। जैसे कि मैंने क्या किया, अपना उंगली से एक पावर लगा दिया, एक क्या लगा दिया, फोर्स लगा दिया। तो मैंने जैसे ही फोर्स लगाया तो देखो ये गिर गया नीचे, मतलब गिर गया, यानी कि क्या हो गया, एक तरीके से इसका एक तरीके से क्या हो गया, ये अपने पोजीशन में जब था तो जैसे मैंने हाथ से इसको पावर लगाया तो ये अपने जगह से दूसरे जगह पे मूव हो गया। यानी कि अगर दुनिया में कोई भी चीज है, जैसे कि एक ऑब्जेक्ट है, पहले मैंने उसको यहां पे रखा हुआ है, ये ऑब्जेक्ट को मैंने यहाँ पे रखा हुआ था, अब मुझे इसको यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर ताकत लगानी पड़ेगी, यानी कि फोर्स लगाना पड़ेगा। यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट खुद से अपना जगह कभी जिंदगी में चेंज नहीं कर सकता। आप बोलोगे कि सर मैं अपना जगह खुद से चेंज करता हूं, लेकिन आप खुद से चेंज नहीं कर रहे हो, आपके पीछे एक फोर्स लग रही है, और वो फोर्स कहां से आ रही है, आपके अंदर से आ रही है, आपके मसल्स में से आ रही है। तो वो भी एक टाइप का फोर्स होता है, मस्कुलर फोर्स, जो हम लोग टाइप्स ऑफ फोर्स में पढ़ने वाले हैं, तो आप लोग टेंशन मत लेना, ठीक है। तो मैं आपको क्या बता रहा हूं कि कोई भी चीज अपनी जगह से तब तक नहीं हिलती तब तक जब तक उसके ऊपर फोर्स नहीं लगता। और फोर्स एक ऐसा चीज है जो कि रिस्पॉन्सिबल है कोई भी ऑब्जेक्ट को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने के लिए, एक जगह से दूसरे जगह मूव करवाने के लिए, ठीक है। समझ में आ गया फोर्स। तो क्या बोल रहा है, no object can move by its own, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट अपने खुद से ही मूव नहीं कर सकता। फोर्स एक ऐसा चीज है जो रिक्वायर्ड होता है टू मूव एन ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए। जैसे आपके पास समझ लो क्या है, एक अच्छी तरीके से कार है, ठीक है ना। मेरा डायग्राम तो बहुत खराब है, समझ लो ये आपके, आपकी कार है, ठीक है। अब ये कार को चल के इधर जाना है, तो कैसे करना पड़ेगा, इसको यहाँ पे चालू करना पड़ेगा। और चालू करने का मतलब क्या है कि जब कार चालू होती है तो आपको क्या करना पड़ता है, स्टार्ट करना पड़ता है, ठीक है, आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और आप एक्सेलेरेटर प्रेस करोगे कार में, तो एक्सेलेरेटर प्रेस करोगे तो गाड़ी आगे बढ़ेगी, लेकिन उसके पीछे का वर्किंग कौन कर रहा है, इंजन कर रहा है, करेक्ट है ना। कार में इंजन होता है, बाइक में इंजन होता है, हर जगह इंजन होता है, और ये इंजन पावर प्रोड्यूस कर रहा है। क्या प्रोड्यूस कर रहा है, एक पावर, यानी कि एक फोर्स प्रोड्यूस कर रहा है। और वही ताकत की वजह से आपका जो इंजन है वो इंजन कनेक्टेड होता है आपके टायर से, एक्सल के थ्रू, और वो टायर गोल गोल घूमेगा, जिसकी वजह से गाड़ी आगे बढ़ेगी। यानी कि उसके पीछे भी एक फोर्स जिम्मेदार है। यानी दुनिया में कोई भी चीज है एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए उसको ताकत लगता है। क्या लगता है, फोर्स लगता है। And also force is used to change the direction. अगर आपको किसी चीज का डायरेक्शन चेंज करना है, आप जैसे समझ लो कि ये मार्कर मैंने ऐसा रखा हुआ है, ठीक है, आप देख पा रहे हो, लेकिन ये मार्कर को मुझे इस प्रकार करना है, तो मैं क्या करूंगा, एक कोई जो चीज लूंगा, यानी कि कोई भी एक तरीके से एक फोर्स लूंगा और ये फोर्स के थ्रू इसको मैं घुमाऊंगा, तो इसने डायरेक्शन चेंज कर लिया। अभी ये, ये इस तरफ डायरेक्शन था, ये नॉर्थ साउथ है, ये आप जो देख पा रहे हो ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन है। इसको मैंने क्या किया, अपने हाथों से, मतलब पावर लगा के, फोर्स लगा के मैंने इधर घुमा दिया, तो ये ईस्ट वेस्ट में आ गया। तो कोई भी चीज का डायरेक्शन भी अगर चेंज करना है तो वो खुद से चेंज नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे रखा हुआ हूं और मैं बोलूं ए घूम जा घूम जा, मैजिक तो मैजिशियन तो हूं नहीं मैं, ठीक है ना, मैजिशियन में भी एक तरीके से फोर्स ही लगता है, बस हमें दिखता नहीं है तो हम जादू समझते हैं, जादू अगर रियलिटी में कुछ होता नहीं है, ठीक है ना, वो सब छलावा होता है। हम लोग को, हम लोग को किस प्रकार से अंधेरे में रखा जाए, किस प्रकार से चीजें छुपा के किया जाए, तो वही होता है मैजिक, ठीक है ना, वो सब ट्रिक्स होते हैं और कुछ नहीं। लेकिन कोई भी चीज को डायरेक्शन भी अगर चेंज करना है तो जब तक मैं उसके ऊपर फोर्स नहीं लगाऊंगा तब तक ये क्या करेगा, डायरेक्शन चेंज नहीं करेगा। तो force is also used to change the direction. फिर फोर्स क्या करता है, force is used to stop the moving object. जैसे कि मैंने कार का एग्जांपल दिया, बाइक का, आप साइकिल चलाते हो, अब साइकिल चलाते हो तो आप पैडल मार रहे हो, पैडल मार रहे हो मतलब ताकत लगा रहे हो, फोर्स लगा रहे हो, तभी साइकिल आपका चल रहा है। साइकिल चलाते होंगे सभी लोग, तो साइकिल चल रहा है, आप फोर्स लगा रहे हो, फोर्स लगा रहे हो, लेकिन जब वो चल रही है साइकिल और आपको ब्रेक मारना है, मतलब आपको वो चीज को रोकना है, बाईसाइकिल जो आप चला रहे हो उसको रोकना है, तो क्या करोगे, आप ब्रेक अप्लाई करोगे। जैसे आप ब्रेक दबाओगे तो आपका जो रबर पैड होता है, ब्रेक पैड जिसको बोलते हैं, वो साइकिल के रिम पे घिसता है और धीरे धीरे आपका जो व्हील है, जो चक्का है आपका साइकिल का, जो टायर है, वो गोल गोल घूमने से रुकेगा और जो साइकिल होगा आपका जगह पे रुक जाएगा। तो उसमें क्या किया आपने, अपने हाथों से ब्रेक को दबाया ना, तो आपने क्या किया, एक फोर्स लगाया। तो जैसे ही फोर्स लगाया वो टायर गोल गोल घूमना बंद किया, जिसके से आपकी साइकिल रुक गई। यानी दुनिया में जो भी चीज है उसको अगर कोई मूविंग कंडीशन में, कोई चीज अगर चल रही है, भाग रही है, दौड़ रही है, रनिंग स्टेज में है, तो उसको अगर रोकना है, स्टॉप करना है, तो भी हम लोग को क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स को लगाना पड़ेगा। तो मतलब force is also used to stop the object. And last but not the least, force is also used to change the shape of object. कोई भी चीज का शेप अगर चेंज करना है तो मुझे फोर्स लगाना पड़ेगा। जैसे मटका, एक मिट्टी होती है, मिट्टी को हम लोग शेप देते हैं, मटका बनाते हैं, करेक्ट है। आपने देखा होगा पॉटर्स जो होते हैं, जो मटके बनाने वाले जो लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, मिट्टी होता है, मिट्टी को अपने हाथों से ताकत लगा के फोर्स देते हैं और फोर्स के वजह से वो धीरे धीरे शेप पकड़ता है। एक आयरन का पिघला हुआ लोहा, उसको हैमर, क्या हैमर से हम लोग पीटते हैं तो उसका चेंज, शेप चेंज हो जाता है। तो दुनिया में जो भी चीजें हैं, अगर आपको उसका शेप चेंज करना है, खासकर मैकेनिकल इंडस्ट्रीज में आप जाओगे जहां पे लोहा बनता है, स्टील बनता है, ये सब जगह पे बहुत जोर जोर से हैमर मारा जाता है, बहुत जोर जोर से मशीन सप्लाई होते हैं, तो जिसके वजह से कोई भी चीज का शेप जो है वो धीरे धीरे चेंज होता है। तो समझ में आ गया फोर्स क्या है और किस तरीके से यूज किया जाता है और क्या-क्या हो सकता है फोर्स से। उम्मीद करता हूं ये बेसिक चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करेंगे हम लोग टाइप्स ऑफ फोर्स की। तो यहां पे आ जाओ, अगला जो टॉपिक है हमारे पास जो कि है दोस्तों टाइप्स ऑफ फोर्स। कौन कौन से टाइप के फोर्स होते हैं। तो सबसे पहले आप देखोगे मस्कुलर फोर्स होता है, जो फोर्स मसल से लगता है उसको मस्कुलर फोर्स बोलते हैं। दूसरा होता है मैकेनिकल फोर्स, जो मशीन से लगेगा मैकेनिकल फोर्स। तीसरा है ग्रेविटेशनल फोर्स, जो अर्थ लगाता है, ग्रेविटी है ना हमारे अर्थ के ऊपर, तो ग्रेविटेशनल फोर्स। फिर मैग्नेटिक फोर्स, जो मैग्नेट से लगेगा मैग्नेटिक फोर्स। फ्रिक्शनल फोर्स, कोई भी दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं तो फ्रिक्शन होता है, वो होता है फ्रिक्शनल फोर्स। सिक्स्थ है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी कि जो आपका प्लास्टिक या फिर कोई भी चीज ऐसा चीज है जिसमें चार्ज डेवलप होते हैं उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। और एक होता है कंबाइन, ये सभी का कॉम्बिनेशन में होता है वो कंबाइंड फोर्स। अब ये मैंने अपने मुंह से ऊपर ऊपर से बता दिया, लेकिन इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। तो आज के इस लेक्चर में मैं बात करूंगा मस्कुलर फोर्स के बारे में, मैकेनिकल फोर्स के बारे में, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में। ये तीन चीज आज हम लोग पढ़ेंगे और बाकी जो बचे हुए चार है ये हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर, लेक्चर नंबर टू में, और ये चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। तो आप लोग बस थोड़ी देर और पांच दस मिनट और हमारे साथ बने रहना इस वीडियो के अंदर, हम लोग आपको ये तीन चीज पढ़ाने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं लेकर आता हूं आपके लिए जो कि है मस्क्यूलर फोर्स। क्या होता है मस्कुलर फोर्स? तो देखो इसको समझने की कोशिश करो। जैसे मैंने बोला कि अगर कोई भी फोर्स, कोई भी फोर्स लग रहा है किसके द्वारा, मसल्स के द्वारा। अब आपको पता है मसल्स कहां होते हैं, हमारे पास हमारे पूरे शरीर में मसल्स प्रेजेंट है। ये यहाँ पे हाथ में मसल्स है, ठीक है, हमारे यहाँ पे मसल्स है, हमारे पैर में मसल्स है। तो जहां जहां मसल्स है वो मसल्स की हेल्प से अगर कोई पावर लग रहा है तो that is nothing but the muscular force. अब देखो यहाँ पे भी मसल है। अब मैं अगर मैं कुछ बोल पा रहा हूं, मैं बोलने के लिए अपना मुंह को हिला रहा हूं बार बार, ये मेरा जो जबड़ा है, जो जिसको जॉ बोलते हैं, जॉ, ये बार बार क्या कर रहा है, ऊपर नीचे कर रहा है। तो इसको हेल्प कौन कर रहा है ऊपर नीचे? ये जो मसल्स है ना मेरे, ये भी मसल ही है ना एक तरीके से, क्या है ये, ये मसल्स ही है। तो ये मसल्स क्या करते हैं, एक दूसरे को कम से कम एक क्या बोलते हैं, प्रोग्राम इस प्रकार से मतलब हमारा शरीर को बनाया गया है कि ये जब तक हिलेंगे तब तक हमारा आवाज नहीं निकलेगा। तो अगर फॉर एग्जाम्पल मैंने मुंह बंद कर लिया, देखो, हम्म, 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 मैं कुछ बोलने की कोशिश कर रहा, आवाज नहीं निकल रहा है। तो जब तक मैं अपना मुंह को नहीं खोलूंगा, यानी कि जो मेरे मसल्स है वो ऊपर नीचे नहीं होंगे, तब तक मेरे मुंह से आवाज नहीं निकलेगा। यानी कि अगर जो मैं बोल रहा हूं, यानी कि एक तरीके से फोर्स अप्लाई कर रहा हूं, तो जो फोर्स अप्लाई कर रहा हूं उसके लिए कोई मसल्स जिम्मेदार होते हैं। तो जितने भी प्रकार के हमारे शारीरिक मूवमेंट होते हैं, जो मसल्स मूवमेंट होते हैं ना, ये सभी के लिए जिम्मेदार कौन है, हमारा मस्कुलर मूवमेंट।
यानी कि मसल्स जिम्मेदार है। तो इसके एग्जांपल्स क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि आपका बोल सकते हो आप कोई भी काम कर रहे हो, हाथ से कोई भी काम कर रहे हो, लेग से कोई भी काम कर रहे हो, जैसे रनिंग हो गया, ठीक है। आप, मैं अभी लिख रहा हूं, मैं लिख रहा हूं ना, राइटिंग कर रहा हूं बोर्ड पे, देखो मैं लिख रहा हूं तो मेरा हाथ जिम्मेदार है, तो हाथ से लिख रहा हूं, तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है, मसल्स। एक ताकत जो लग रहा है लिखने में, वो फोर्स कहां से आ रहा है, ये मेरे हाथों से आ रहा है फोर्स, ठीक है। राइटिंग हो गया, रनिंग हो गया, वॉकिंग हो गया, ठीक है ना, फिर टॉकिंग हो गया, बोलना हो गया, ये सभी के सभी कोई चीज जो हो रही है ना, ये सभी की सभी चीज मसल्स के वजह से पॉसिबल हो रहा है, और वो मसल्स के वजह से जो फोर्स लग रहा है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, मस्क्यूलर फोर्स। याद रहेगा, बहुत बेसिक था, बहुत ज्यादा बेसिक था, एग्जाम में आता है explain the type of force, तो आप मस्कुलर फोर्स को जरूर से लिख सकते हो, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलो अब दूसरा टाइप पढ़ेंगे जो कि हम लोग का कौन सा था, मस्कुलर के पहले बात कौन सा था, मस्कुलर के बाद है मैकेनिकल फोर्स, तो हम लोग पढ़ेंगे सेकंड वन मैकेनिकल फोर्स। ध्यान से देखना बच्चे लोग, मैकेनिकल फोर्स। तो जैसे मैंने आपको बोला कि मस्कुलर फोर्स मतलब ऐसा फोर्स जो कौन लगाता है, मसल्स लगाता है, शरीर का मसल्स लगाता है, उसको बोलेंगे मस्कुलर फोर्स। उसी प्रकार अगर कोई फोर्स, कोई भी ताकत लग रही है किसके द्वारा, मशीन्स के द्वारा, कोई भी मशीन हो सकती है, तो कोई भी मशीन के द्वारा अगर कोई फोर्स लग रहा है, ताकत लग रहा है, तो उस टाइप के फोर्स को हम लोग बोलेंगे मैकेनिकल फोर्स। एग्जांपल के तौर पे जैसे कि पंखा गोल गोल घूम रहा है, तो पंखा गोल गोल क्यों घूम रहा है, जैसे हमने एक बटन ऑन किया, करंट जो है गोल आपके वायर के थ्रू कहां तक पहुंचा, आपके फैन तक पहुंचा। फैन में क्या प्रेजेंट होता है, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूं यहाँ पे फैन का, ठीक है, फैन एक मशीन है, तो फैन के अंदर होता है मोटर, और मोटर को जैसे इलेक्ट्रिसिटी मिल गया तो मोटर क्या करेगा, एक फोर्स क्रिएट करेगा। कौन सा फोर्स करेगा, एक तरीके से सर्कुलर फोर्स, सर्कुलर पैटर्न में गोल गोल घूमने लगेगा, एंड वो आपका कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, मैकेनिकल फोर्स के अंदर, यानी कि एक तरीके से पावर मिलने से उसको क्या मिल गया, फोर्स मिल गया। ये हो गया आपके जितने भी इंस्ट्रूमेंट हो गए, ठीक है ना, आपकी व्हीकल हो गई, आपकी ऑटोमोबाइल गाड़ी हो गई, व्हीकल्स, आप जो गाड़ी चलाते हो कोई भी गाड़ी हो सकती है, व्हीकल हो गया, ठीक है ना, मिक्सर ग्राइंडर आपके घर में है, ये भी एक मशीन है, ताकत लगती है ना उसमें भी, तो मैकेनिकल फोर्स हो गया। आपका ट्रैक्टर हो गया, ठीक है ना, ये सभी चीज, ट्रेन when, जितने भी एग्जांपल्स आप जितने भी मशीन के बारे में सोच सकते हो, हर एक मशीन के अंदर जो भी ताकत लग रही है, मशीन द्वारा लगाई जा रही है, वो सभी के सभी क्या होते हैं, मैकेनिकल फोर्स होते हैं। करेक्ट है, क्लियर है? कितना इजी एग्जांपल है, इतना आसानी से आप लोग मन से, अपने मन से जो डेली यूजेज वाले जो थिंग है ना, वो भी आप एग्जांपल बना के एग्जाम में लिख लोगे तो भी आपको मार्क्स मिल जाएगा। ओके, अब चलेंगे हमारे तीसरे टाइप की तरफ, जो कि है हमारा थर्ड आज के दिन का, वो है दोस्तों ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स। अब ये कौन सा फोर्स होता है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला कि ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, ये एक ऐसा फोर्स है जो कौन लगाता है, ये लगाता है हमारा पृथ्वी, हमारा पृथ्वी लगाता है। और पृथ्वी आपको पता ही है कि पृथ्वी का एक नेचर है, जो पृथ्वी होता है ये गोल घूमता है पहली बात तो, और पृथ्वी के ऊपर हम रहते हैं, जैसे कि आपको पता है, समझ लो ये हमारा अर्थ है, तो यहाँ पे हम लोग रहते हैं, यहाँ पे बिल्डिंग है, यहाँ पे बिल्डिंग है, यहाँ पे, यहाँ पे, मतलब हर जगह बिल्डिंग। तो जो नीचे वाले हैं वो तो आपको गिर जाने चाहिए, ये नीचे वाले तो नीचे गिर जाने चाहिए, लेकिन हम लोग फिर भी हम लोग ऊपर ही रहते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पृथ्वी के पास क्या है, एक बहुत ही अच्छा Force है जिसको हम लोग बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण बल, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है ग्रेविटेशनल Force। और ये एक ऐसा Force है जो मैग्नेट जैसा काम करता है और हमें ग्रेविटी प्रदान करता है। क्या देता है? ग्रेविटी। और यही ग्रेविटी की वजह से हम कोई भी चीज को अगर ऊपर फेंकेंगे तो ये घूम फिर के क्या आता है? नीचे आता है। क्यों? क्योंकि ये एक साइंस है। हमारा पृथ्वी के पास एक ऐसा ताकत है, एक ऐसा मैग्नेट है जो हर एक वस्तु को अपनी तरफ खींचता है। जैसे आप कोई मैग्नेट के आसपास लोखंड रख दो, आयरन रख दो, निकेल रख दो, कोबाल्ट के मटेरियल रख दो, तो जो मैग्नेट होगा वो उसको खींचेगा अपनी तरफ। वैसे ही समझ लो हमारा जो पृथ्वी है, जो अर्थ है, वो एक तरीके का मैग्नेट है जो क्या करता है, अपनी ग्रेविटेशनल Force के वजह से दुनिया में जो भी ऑब्जेक्ट है उसको वो अपनी तरफ खींचता है। तो चाहे कोई भी वस्तु ले लो, एक Force से अगर वो ऊपर जा रही है तो वो नीचे जरूर आएगी, क्योंकि अर्थ एक ग्रेविटी की वजह से, एक Force की वजह से उसको खींचता है। और यही Force कौन सा होता है? ग्रेविटेशनल Force होता है। तो अगर पृथ्वी के ऊपर ग्रेविटेशनल Force नहीं होता तो हम सब हवा में उड़ रहे होते। आप स्पेस में जाओ, आपने देखा है स्पेसक्राफ्ट में जो, अ, एस्ट्रोनॉट्स बैठ के जाते हैं वो हवा में उड़ते हैं। स्पेसक्राफ्ट में भी ऐसा बाउंसी बाउंसी होता है, ठीक है। तो हमारा अर्थ का ग्रेविटी बहुत अच्छा है, इसके लिए हम लोग जमीन पे टच रहते हैं। मून पे जाओ, मून पे, मून पे ग्रेविटी बहुत कम है, तो क्या होता है कि आप जंप करोगे तो थोड़ी देर के लिए हवा में ही रहोगे, फिर धीरे आओगे स्लो मोशन में, क्योंकि ग्रेविटी कम है। लेकिन हम पृथ्वी के ऊपर जंप करेंगे तो तुरंत नीचे आएंगे, क्योंकि हमारा पृथ्वी के पास ग्रेविटी बहुत ज्यादा है और वो जल्दी से नीचे खींच लेता है। समझ में आ गया? तो इसी को बोलते हैं हम लोग ग्रेविटेशनल Force। और उम्मीद करता हूं कि आपको ये टॉपिक जो था ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं। हमने पढ़ लिया Force क्या होता है, कौन कौन से टाइप के Force होते हैं, और उसमें से मेनली तीन टाइप के Force हमने पढ़ लिया। अब जो बचा हुआ चार Force है जिसका नाम क्या है, मैग्नेटिक, फ्रिक्शनल, इलेक्ट्रोस्टैटिक और कंबाइंड Force, ये चारों हमारे अगले लेक्चर, लेक्चर नंबर टू में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर पहली बार आए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.